कि आपके फ़ोन का कैमरा भी ओपन नहीं हो रहा है। जब भी आप अपने फ़ोन के कैमरा को ओपन करने जा रहे हैं कि आपको भी कुछ ऐसा एरर देखने को मिल रहा है, camera error can not connect to the camera report dismiss करके एरर आ रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा मैक्सिमम ये एरर जो है रियलमी के फ़ोन में देखा गया। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, तो अगर आपको भी अपने कैमरा को ओपन करने पर यह एरर आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल तीन ऐसी सेटिंग बताऊंगा, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ कहता हूँ वन हंड्रेड वन परसेंट आप इस प्रॉब्लम को इजीली से सॉल्व कर सकेंगे। तो दोस्तों तीनों सेटिंग के सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो पहली सेटिंग करनी है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी आपने अपने प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी कैमरा भी इंस्टॉल किए होंगे, जैसे कि ब्यूटी प्लस, एच डी कैमरा, कोई भी कैमरा आपने प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया होगा तो उनको अनइंस्टॉल कर देना, यानी कि डिलीट कर देना। आपको अपने मोबाइल फोन पर एक ही कैमरा रखना है जो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा हो। तो दोस्तों क्या होता है ना कि कभी कभी हम अपने प्ले स्टोर से कोई थर्ड पार्टी कैमरा इंस्टॉल करते हैं क्योंकि उनमें हमारे थोड़े बहुत ज़्यादा फिल्टर दिए रहते हैं, जैसे कि एच डी कैमरा आ गया, ब्यूटी प्लस आ गया। तो उन चक्करों में जब भी हम अपने प्ले स्टोर से कोई थर्ड पार्टी कैमरा पे इंस्टॉल करते हैं तो उनके थ्रू कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपको कैमरा में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो पहली सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन पर एक ही कैमरा रखना है जो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा को, डुप्लीकेट कैमरा को आपने अनइंस्टॉल कर देना। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। तो अब आपको दूसरी सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन के होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशन को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशन को निकालेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके आपको अपने मोबाइल फोन में ओरिजिनल कैमरा पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने आपको वीडियोस के शुरू में बताया, आपको डुप्लीकेट कैमरा को अनइंस्टॉल कर देना है, एक ही कैमरा रखना है ओरिजिनल कैमरा। तो जैसे ही आप कैमरा पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन आएंगे, ओपन, डिसेबल, फोर स्टॉप। तो नीचे आएगा notification, permission, storage and cache. तो आपको स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पर आपको पहले क्लियर स्टोरेज हरगिज नहीं करना है, आपको पहले क्लियर केची करना है। तो जैसे ही आप क्लियर केची करेंगे उसके बाद आपको क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो ये आ गई पहली सेटिंग। उसके बाद आपको एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे आप एक स्टेप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको तीसरा ऑप्शन होगा फोर स्टॉप। तो आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो फोर स्टॉप को ओके करने से ये बेनिफिट होगा, जो भी आपके कैमरा में छोटे मोटे ग्लिच आ रहे होंगे तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। तो दोस्तों ये आ गई दो सेटिंग। अब आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल फोन का जो भी ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन होंगे, डिस इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर को। तो आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन खुल के आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो लास्ट पर आपको अपने मोबाइल फोन को एटलीस्ट एक बार स्टार्ट कर देना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होने वाला नहीं है। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट कर देंगे तो रिस्टार्ट करने के बाद फिर जैसे ही आप अपने कैमरा को ओपन करने जाएंगे तो जैसे ही आप कैमरा को ओपन करने जाएंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे आप परमिशन को अलाउ कर देंगे तो जो भी यहाँ पर आपको परमिशन मांगे आपको अलाउ कर देना जाना है। तो जैसे ही अलाउ करेंगे तो लास्ट पर आएगा अल्ट्रा वाइड एंगल मोड। तो आपको इस डब्बे के सेंटर पर क्लिक करना है। तो जैसे आप डब्बे के सेंटर पर क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने आपका कैमरा ओपन हो गया। ये मैंने यहाँ पर पिक भी लेके दिखाई, ये देखिए यहाँ पर पिक में लेके दिखा रहा हूँ, ये मैंने यहाँ पर पिक ले ली। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप कैमरा की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.